नमस्ते मेरा नाम शुपम शुकला है और मैंने 2017 में बिटेक पास की उसके बाद से मैं प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहा हूँ और पिछले 2-3 साल से जब से कोविड आया है तो मुझे यहां पर थोड़ी सी जॉब अंसर्टेनिटरी दिखी तो मैंने डिसाइड किया है कि गाइडली का बंडल PDF कोस आता है वो खरीद लो उसके अच्छाही क्या है कि उसमें चीजें बहुत systematic order में दी हुई है तो वो कुछ खोजना नहीं पड़ेगा और जब तुम उसको solve करोगे कर दिक्कत होगी तो उसके लिए भी तुमको कहीं पर solution के लिए खोजना नहीं पड कि ऐसा है कि थोड़ी सी level up है पर अच्छी बात है यह level up है क्योंकि कभी कभी exam tough आई जाते हैं कि इस shift में तो फिर तुमको वहाँ पर help मिलेगी और यह मुझे देखने को मिला साथ तारीक को RRB clerk का जब मेरा exam था तो shift थोड़ी tough थी पर मैंने 75 attend कर पा है योकि मेरी आदत थ थी थोड़े से level up mock test देने की जो गाइडली के थे तो मुझे लगता है कि इस बार मेरी त्यारी अच्छी है और मैंने कहीं पर बहुत जाता इस सिर्ण पैर नहीं मारा मैंने बस गाइडली का जो PDF था मैंने बस उसको solve किया Journal awareness और बाकि English का जो sectional होता है मैं उसको solve करता और मुझे लगता है कि इस बार मेरी त्यारी है बहुत सही है और मेरा इस बार selection हो जाना चाहिए पहला यह attempt है पर मुझे त्यारी क्योंकि systematic order में है तो मुझे लगता है मेरा selection हो जाएगा और गाइडली platform हम students के लिए इतना कुछ करता है मुझे नहीं लगता है कि इस से ज़ प्लैटफॉर्म होगा जो student की fees भर देता है scholarship test होते है वो student की fees भी भर देते हैं तो अभी मेरा goal यह है कि इस वार गुरु दक्षिना के तौर मैं अपना selection कि गौर्मिंट बैंक में करके मैं गाइडली को दूँ मेरी गुरु दक्षिना यही होगी